हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग को दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप लोग ये जो कॉपर क्लैड बोर्ड देख रहे हैं, ये कॉपर क्लैड बोर्ड है, ये 1.2 mm का कॉपर क्लैड बोर्ड है। और यहाँ पे एक तो है, ये भी कॉपर क्लैड बोर्ड है। ये कॉपर क्लैड बोर्ड ग्लॉसी में, यानी ये ग्लास फाइबर में है। तो ये कॉपर क्लैड बोर्ड में आप लोग किस तरीके से ये जो पीसीबी का डिज़ाइन देख रहे हैं, ये पीसीबी का लेआउट है जो मैंने प्रिंट आउट से निकाला है। तो इस पीसीबी को किस तरीके से आप लोग बनाएंगे उसका पूरा टोटल वीडियो। तो ये वीडियो जो है ये दो पार्टों में होगा। तो सबसे पहले आप लोग को मैं बताना चाहता हूँ कि यूट्यूब में बहुत सारा ऐसा वीडियोस है जिसमें आप लोग को दिखाया गया है कि किस तरीके से आप लोग पीसीबी बनाएंगे। तो उसका जो मटेरियल्स है, मटेरियल्स आप लोग को मिलता नहीं है, मिलता भी तो है तो आप लोग ढूंढने में बहुत परेशान हो जाते हैं। तो मेरे पास अवेलेबल है हर वो चीज़। तो आप लोग को मैं ये रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आप लोग चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं बहुत दिन से ये देख रहा हूँ कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, लेकिन वीडियो पूरा वॉच करते हैं। अगर आप लोग सब्सक्राइब नहीं करेंगे, मेरा वीडियो बनाने का बस एक ही मकसद है कि आप लोग को मैं कुछ सिखा सकूँ। तो चलिए ज़्यादा बात ना बढ़ाते हुए मैं आप लोग को दिखाता हूँ कि क्या-क्या सामान का ज़रूरत पड़ने वाला है। तो देखिए, सबसे पहले आप लोग को जो चीज़ लेना होगा वो है आप लोग जो पीसीबी बनाएंगे। देखिए, ये मैंने एक प्रिंट आउट निकाला है जो पीसीबी का लेआउट है। तो ये ए फोर पेज का है। तो इस ए फोर पेज का जो लेआउट है, आप लोग को सबसे पहले लेआउट को इस तरीके का ट्रेसिंग पेपर में एक कॉपी निकाल लेना पड़ेगा। और उसके बाद ये जो फ्रेम में आप लोग देख रहे हैं जो कपड़ा लगा हुआ है, एक्चुअली ये जो कपड़ा है ये मैंने खुद अपने से फिट कर लिया है। वो मैं आप लोग को दिखाऊंगा किस तरीके से ये कपड़ा फिट करना है। इस कपड़े का नाम है मेश कपड़ा, ठीक है, इसको मेश कपड़ा बोला जाता है। तो इस तरीके का कपड़ा ऐसा एक तो फ्रेम में आप लोग पहले सेट कर लीजिए। उसके बाद आप लोग को जो करना होगा, ये जो पीसीबी का लेआउट है जो ट्रेसिंग पेपर में है, इस पीसीबी का लेआउट को इसके ऊपर आप लोग को ट्रांसफ़र करना है, ठीक है। और ये जो केमिकल्स आप लोग देख रहे हैं, ये क्या क्या केमिकल है मैं दिखा रहा हूँ। ये एक सोना कोट है जो कि स्क्रीन कोटिंग के लिए ज़रूरत पड़ता है, और ये सेंसिटाइज़र है जो कि ये सोना कोट बनाने के लिए इस्तेमाल होता है। कैसे इस्तेमाल करना है वो भी आप लोग को मैं दिखाऊंगा, लेकिन दूसरे वीडियो में। अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, तो आप लोग को ये वीडियो ज़रूर मिल जाएगा।
और आप लोग अगर सीखना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए, वो भी मैं डिटेल्स में वीडियो बना दूंगा। आज मैं आप लोग को दिखाऊंगा कि क्या-क्या मटेरियल इस्तेमाल होता है और अगर आप लोग ये सब मटेरियल लेना चाहते हैं तो ये जो स्क्रीन में नंबर फ्लैश हो रहा है, ये नंबर में मेरे को व्हाट्सअप कीजिए, तो मैं आप लोग को ये मटेरियल प्रोवाइड कर दूंगा जिन भाई लोग को ज़रूरत है। तो देखिए, सबसे पहले आप लोग को जो ज़रूरत पड़ने वाला है वो है आपका ये यूवी पेंट। ये जो पेंट आप लोग देख रहे हैं ये सर्किट ब्लू है, ठीक है। इससे क्या होता है, ये जो कॉपर क्लैड बोर्ड आप लोग को मैंने दिखाया है, इस कॉपर क्लैड बोर्ड के ऊपर ये जो सर्किट ब्लू है, इस सर्किट ब्लू के ज़रिए आप लोग इसके ऊपर प्रिंट निकाल सकते हैं। प्रिंट निकालने के बाद आप लोग को जो करना होगा वो है ये PCB etching ferric chloride acid है। तो ये फेरिक क्लोराइड एसिड को आपको गर्म पानी में घुल लेना पड़ेगा और घुलने के बाद ये जो कॉपर क्लैड बोर्ड में आप लोग प्रिंट निकालेंगे तो इसको बढ़िया से उसके अंदर डाल के किस तरीके से प्रिंट निकालना है वो भी मैं दिखाऊंगा। उससे पहले मैं आप लोग को बताऊंगा कि इसमें प्रिंट कैसे निकालें। तो देखिए, पहले ये जो ट्रेसिंग पेपर आप लोग को मैंने दिखाया, ये ट्रेसिंग पेपर का जो प्रिंट है वो आपको इस फ्रेम में ये वाला कपड़ा में उतार लेना है। उसके बाद जब इस फ्रेम में प्रिंट आ जाएगा, आने के बाद आप लोग को ये जो सर्किट ब्लू है, इस सर्किट ब्लू ले करके ये स्क्वीज़र के माध्यम से आप लोग को ये कॉपर क्लैड बोर्ड में प्रिंट उतार लेना होगा। और उतार लेने के बाद आप लोग को जो करना होगा वो है, देखिए ये रेड्यूसर है, ये रेड्यूसर भी आप लोग को मिल जाएगा। ये कैसे इस्तेमाल करना है ये भी मैं दिखाऊंगा। और उसके साथ जो लगता है ये कैटलाइज्ड, ये कैटलाइज्ड भी आप लोग को मिल जाएगा। और एंड में जो इस्तेमाल होता है वो है ये सोल्डर रेसिस्ट ब्लू। आप लोग सोल्डर रेसिस्ट ब्लू में आप लोग ये मैं ब्लू कलर इस्तेमाल कर रहा हूँ, आप लोग ब्लू कलर छोड़ के रेड कलर भी इस्तेमाल कर सकते हैं और ग्रीन कलर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए ये दो सर्किट मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ। तो देखिए ये पीछे का हिस्सा, ये पीसीबी का जो पीछे का हिस्सा है, देखिए ये रेड कलर में है। तो ये रेड कलर में आप लोग पीसीबी का जो पीछे वाला कलर होता है वही कलर है ये सोल्डर रेसिस्ट ब्लू, ठीक है। तो ये रेड कलर में आप लोग को दिखाया। और ये जो ब्लू कलर है, ये ब्लू कलर मैं इस्तेमाल करता हूँ। ये देखिए ये ब्लू कलर देखिए कितना ग्लॉजी है, ठीक है। आपको ग्लास फाइबर पीसीबी में अगर प्रिंट निकालना है, पीसीबी बनाना है, तो बिल्कुल इस तरीके से ब्लू कलर का प्रिंट इसमें आ जाएगा। तो पीसीबी देखने में भी काफ़ी बढ़िया लगेगा।
और ये कैटलाइज्ड ये भी कैसे इस्तेमाल करना है, ये सब केमिकल्स जो है, ये सब केमिकल्स कैसे किस तरीके से मिलाना है, कैसे बनाना है, ये सब पूरा वीडियो आप लोग के साथ मैं शेयर करूंगा। तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए। और अगर पीसीबी बनाने वाला ये सब केमिकल आप लोग को चाहिए तो प्लीज़ आप लोग मेरे से कांटेक्ट कीजिए। Thank you friends.